नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डीके और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल DSD Cars पे। आज के वीडियो में हमारे पास है kia seltos. Kia seltos का ये H T X I V T G petrol automatic variant आप देख रहे हैं। तो आज के वीडियो में इसी गाड़ी के सभी फीचर्स, प्राइस और स्पेक्स की बात करने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहिए और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने भाई को अपना सपोर्ट देते रहिए। बात करें इस गाड़ी के फीचर्स की, क्राउन ज्वेल एलईडी हेडलैम्प्स दिए गए हैं और हेडलैम्प के ऊपर से क्रोम फिनिश का यूज़ किया गया है और डीआरएल्स दिए गए हैं। पर टर्न इंडिकेटर्स आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी लुक में। इस गाड़ी में आपको ice cube LED fog lamps दिए गए हैं ब्लैक कलर के सराउंडिंग के साथ में, जो कि काफ़ी अच्छे लगते हैं। फ्रंट में आपको डायमंड कट शेप में इस गाड़ी में ग्रिल दी गई है पियानो ब्लैक कलर के साथ में। उसके ऊपर और नीचे क्रोम फिनिश का यूज़ किया गया है और जो किया का लोगो है वो बोनट के ऊपर प्लेस किया गया है। तो कुल मिला के इस गाड़ी की जो फ्रंट लुक है वो बहुत ही अच्छी लगती है, ब्रॉड लगती है। अब बात करते हैं इस गाड़ी के साइड प्रोफाइल के बारे में। तो साइड में आपको डीप सिल्वर फिनिश के साथ में 17 इंच के एलॉय व्हील्स के साथ में टायर मिलते हैं। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक दिए गए हैं। इस गाड़ी में A B S, E B D के साथ में काफ़ी अच्छा ब्रेकिंग सिस्टम मिलने वाला है। ब्लैक कलर की क्लेडिंग का यूज़ किया गया है जो कि व्हील आर के ऊपर से होते हुए पूरी बॉडी में पीछे तक आपको दिख जाएगी और गाड़ी में 190 एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाती है। बात करें ओ आर वी एम्स की, तो बॉडी कलर में ओ आर वी एम्स दिए गए हैं, उन्हीं के ऊपर टर्न इंडिकेटर्स प्लेस किए गए हैं। डीप सिल्वर फिनिश के साथ में रूफ रेल्स दिए गए हैं और सन रूफ भी इस गाड़ी में आपको मिल जाती है। बी पिलर है वो मैट ब्लैक फिनिश के साथ में दिया गया है। विंडो क्रोम गार्निश भी इस गाड़ी में दी गई। क्रोम फिनिश के साथ में डोर हैंडल्स दिए गए हैं। तो कुल मिला के काफी अच्छी लुक बनती है गाड़ी की। इस गाड़ी में पीछे भी आपको डिस्क ब्रेक दिए गए हैं, तो ब्रेकिंग सिस्टम इस गाड़ी में काफी अच्छा मिलने वाला है। बात करें टेल लैंप्स की, तो एलईडी टेल लैंप्स दिए गए हैं इस गाड़ी में, जो कि बहुत ही अच्छी लुक देते हैं। सेल्टोस की बैजिंग दी गई है, रिफ्लेक्टर्स, पार्किंग सेंसर्स बम्पर पे प्लेस किए गए हैं। टर्बो शेप में सिल्वर फिनिश का इंसर्ट दिया गया बम्पर में और नीचे भी सिल्वर कलर की स्किड प्लेट दी गई है। रियर कैमरा दिया गया है किया के लोगो के बिल्कुल नीचे। क्रोम फिनिश की नंबर प्लेट एप्लिक पे किया का लोगो प्लेस किया गया है। Rear wiper, rear defoggers, high mount LED stop lamp और शार्क फिन एंटीना आप देख सकते हैं गाड़ी में। तो ये है ओवरऑल लुक इस गाड़ी की। बैक से बैक से या फ्रंट से, साइड से, कहीं से भी आप इस गाड़ी को देखेंगे तो ये गाड़ी अच्छी ही लगती है। बहुत ही अच्छे डिजाइनिंग फीचर्स इस गाड़ी में दिए गए हैं। साइड में डोर सिल्क क्लेडिंग दी गई है सिल्वर फिनिश के साथ में। काफ़ी अच्छी ओवरऑल फिनिश इस गाड़ी को दी गई है। तो बहुत ही बेहतर और बहुत ही अच्छी ये गाड़ी आप लोगों के लिए साबित हो सकती है। अब बात करते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की। तो इस गाड़ी में आपको रिमोट कंट्रोल चाबी मिल जाती है, lock, unlock, engine start stop और बूट ओपनिंग बटन के साथ में। ड्राइवर साइड डोर पे रिक्वेस्टिंग सेंसर दिया गया है। टोन में इस गाड़ी का इंटीरियर मिलने वाला है। चारों ही पावर विंडोज दी गई है, पावर एडजस्टेबल और ऑटो फोल्डेबल ओ दिए गए हैं जिनके कंट्रोल यहाँ दरवाजे पे मिल जाते हैं। जो ड्राइवर विंडो है वो anti pinch, one touch up और वन टच डाउन फ़ंक्शन के साथ दी गई है। पियानो ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया है दरवाजे पे, सिल्वर फिनिश के साथ में डोर हैंडल्स दिए गए हैं, बोतल होल्डर और स्पीकर्स दरवाजे पे दिए गए हैं। ये स्कप प्लेट दरवाजे में दी गई है। ड्राइवर सीट की हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन दिया गया है। हनी कोम पैटर्न के साथ में लेदर सीट्स दी गई है और एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए गए हैं। काफ़ी प्रीमियम लुक है इस गाड़ी के अंदर से, तो काफ़ी लग्जरी फील देती है गाड़ी अंदर से। ये है डैशबोर्ड की लुक। डैशबोर्ड की लुक भी लाजवाब है इस गाड़ी की। यहाँ ड्राइवर के राइट साइड में इंजन स्टार्ट स्टॉप और लाइट वगैरह के कंट्रोल दिए गए हैं। एसी वेंट्स के ऊपर सिल्वर फिनिश का यूज़ किया गया है और जो एमआईडी मीटर है उसके ऊपर पियानो ब्लैक फिनिश का यूज़ किया गया। स्टेयरिंग पे क्रूज कंट्रोल्स दिए गए हैं, साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स भी दिए गए हैं। सिल्वर फिनिश के साथ में डी शेप स्टीयरिंग व्हील इस गाड़ी में मिलता है और सेल्टोस की बैजिंग भी आपको स्टीयरिंग पे मिल जाती है। ड्यूअल एयरबैग दिए गए हैं इस गाड़ी में। इस एमआईडी मीटर में आपको स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर, फ्यूल और टेम्परेचर एनालॉग मिलते हैं। बाकी सभी इंफॉर्मेशन आपको डिजिटल दिख जाती है जो सेंटर में स्क्रीन दी हुई है। Multi trip meter, digital clock, digital odometer, average fuel consumption, distance to empty, average speed, adjustable colour brightness जैसे फीचर्स इस गाड़ी में मिल जाते हैं। लेदर कवर भी स्टीयरिंग पे आपको मिल जाता है। ये है इस गाड़ी का इंफोटेनमेंट सिस्टम। इस गाड़ी में 10.25 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है जो कि सभी स्मार्ट कनेक्टिविटी से कनेक्ट हो सकता है। छह स्पीकर के साथ ये सिस्टम इस गाड़ी में दिया गया है। पियानो ब्लैक और सिल्वर फिनिश का यूज किया गया है एसी वेंट्स के ऊपर। हैजार्ड स्विच दोनों एसी वेंट्स के बीच में दिया गया है। इस गाड़ी में आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है और जो छोटी सी स्क्रीन दी हुई है उसमें एयर प्लेसमेंट, टेम्परेचर वगैरह आपको डिजिटल देखने को मिल जाता है। यहाँ आपको fast charging point, USB point और 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट दिया गया है। छोटा मोटा सामान आप आगे रख सकते हैं। ये गाड़ी सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में आती है और ये है गियर लीवर इस गाड़ी का। ये देख सकते हैं सिल्वर फिनिश का यूज भी गियर के चारों तरफ किया गया है। फ्रंट कप होल्डर्स दिए गए हैं और स्टोरेज के साथ में ड्राइवर आर्म रेस्ट भी दिया गया है इस गाड़ी में। तो गाड़ी का जो इंटीरियर है वो डुअल टोन में आपको मिलेगा और देख सकते हैं आप काफी अच्छी, बहुत ही बढ़िया इस डैशबोर्ड की लुक लगती है इस गाड़ी में। अब बात करते हैं इस गाड़ी के रियर प्रोफाइल के बारे में। तो रियर दरवाजे पे भी पावर विंडो के कंट्रोल्स, सिल्वर फिनिश के साथ में door handles, piano black finish का यूज किया गया है और रियर में सनसेड कर्टेन्स आपको मिल जाते हैं दरवाजे में। स्पीकर्स और बोतल होल्डर्स दिए गए हैं पिछले दरवाजे पे भी। स्कप प्लेट पिछले दरवाजे में भी ऐड की गई है। ये है इस गाड़ी की रियर सीटिंग। तो यहाँ भी सेम आगे जैसी ही हनी कोम पैटर्न के साथ में सीट्स दी जाती हैं। तीन हेडरेस्ट दिए गए हैं, वो भी एडजस्टेबल हैं। यहाँ पे कप होल्डर्स के साथ में आर्म रेस्ट दिया गया है, लेकिन पॉली बैग की वजह से मैं नहीं दिखा पा रहा हूँ। रियर पार्सल ट्रे इस गाड़ी में दी जाती है। एक बार स्पेस देख लेते हैं तो स्पेस का कोई इश्यू इस गाड़ी में आपको नहीं होने वाला है। रियर एसी वेंट्स भी इस गाड़ी में आपको मिल जाते हैं। नीचे फोन रखने की जगह और चार्जिंग पॉइंट आपको मिल जाता है। एयर प्योरीफायर सिस्टम भी इस गाड़ी में दिया गया है। ये है पीछे की सीट पे बैठने के बाद इस गाड़ी के डैशबोर्ड की लुक, जो कि काफ़ी अच्छी और बहुत ही बेहतर लगती है दोस्तों।
ये है इस गाड़ी की सनरूफ, ये आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी सनरूफ इस गाड़ी में दी जाती है। और ये फ्रंट में सनरूफ वगैरह के लाइट वगैरह के सभी कंट्रोल्स, सनग्लासेस होल्डर दिए गए हैं यहाँ पे। जो को ड्राइवर साइड का सनवाइजर है उस पर वैनिटी मिरर दिया गया है और ड्राइवर वाले सनवाइजर पे वैनिटी मिरर नहीं दिया गया है। फोल्डेबल ग्रेब हैंडल्स दिए गए हैं और रियर में सेंटर कैबिन लाइट भी दी गई है जो कि एलईडी में है और काफ़ी अच्छी रोशनी पीछे दे देती है। इस गाड़ी में आपको automatic anti glare rear view mirror दिया गया है। तो ये था इस गाड़ी का इंटीरियर। अब चलते हैं इस गाड़ी के बूट स्पेस की तरफ। तो बूट स्पेस इस गाड़ी में आपको 433 लीटर का मिलता है जो कि काफ़ी बड़ा बूट स्पेस है। इस गाड़ी में आपको जो स्पेयर व्हील मिलता है वो नॉर्मल व्हील मिलता है, एलोय व्हील नहीं मिलता है। और बाकी सारे आपके औजार वगैरह इसमें रखे हुए हैं। ट्रंक लाइट भी इस वेरिएंट में दी गई है और हैंगिंग हुक वगैरह भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। ये छोटा मोटा सामान रखने की जगह भी इसमें दी गई है। जो फ्लोर है बूट का वो थोड़ा सा ऊंचा है, फिर भी 433 लीटर का बूट स्पेस इसमें आपको मिल जाता है दोस्तों। तो अब बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन के बारे में। तो ये गाड़ी चौदह सौ सत्तानवे CC, एक सौ तेरह बी एच पी, एक सौ चौवालीस एन एम टॉर्क और 17 किलोमीटर पर लीटर की एवरेज के साथ आती है। इस गाड़ी में four cylinder 1.5 litre MPI petrol engine use किया गया है जो कि इस गाड़ी को अच्छी खासी पावर दे देता है। तो अब बात करते हैं इस गाड़ी के प्राइसिंग की। तो इस गाड़ी की जो एक शोरूम कीमत है वो है चौदह लाख चौंतीस हज़ार रुपये और जो ऑन रोड कीमत है वो है लगभग सोलह लाख तीस हज़ार रुपये। ये प्राइसेस मैं आपको गुड़गांव के बता रहा हूँ। सिटी टू सिटी और स्टेट टू स्टेट ये प्राइसेस वेरी कर सकते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने भाई को अपना सपोर्ट देते रहिए। ये था Kia Seltos H T X I V T G का छोटा सा रिव्यू। वीडियो के एंड तक देखने के लिए थैंक यू दोस्तों।